नमस्कार, Money Guru के इस खास पेशकश में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं स्वाति रायना और आप सभी को krishna janmashtami की ढेरों बधाइयां। भगवान Shree Krishna पारंगत माने जाते हैं, सोलह कला संपूर्ण माने जाते हैं और अब ऐसे में अगर आप भी चाहते हैं कि आप अपने निवेश में पूरी तरह पारंगत हो जाएं तो कुछ ऐसे उनके उपदेश हैं, कुछ ऐसी सीख है जो हम भगवान Shree Krishna से ले सकते हैं, उसी पर आज हम करने वाले हैं खास चर्चा। हम भगवान Shree Krishna से कृष्ण से मनी मंत्र लेने वाले हैं, वो भी आठ मनी मंत्र। क्या सीख वो देते हैं उनसे समझेंगे और साथ ही आ, मुनाफे के आठ फंड भी हम आपको बताने वाले हैं। लेकिन ये फंड बताने के लिए हमारे साथ खास मेहमान हैं, उनका परिचय करा देते हैं, Pankaj Mathpal, MD Optima Money. Pankaj ji, बहुत स्वागत करते हैं हम आपका आज के शो में और आपको भी Shree Krishna janmashtami की ढेरों बधाइयां।
थैंक यू स्वाति, आपको भी बहुत बहुत बधाइयां, आपको और दर्शकों को।
तो आज हम खास तौर पर चर्चा करने वाले हैं कि कैसे आप अपने निवेश को आ, परफेक्ट बना सकते हैं। मुनाफे के आठ मंत्र आज हम चर्चा करने वाले हैं। कौन से वो आठ मंत्र होने वाले हैं, पहले उसकी एक झलकी हम आप सभी दर्शकों को दिखा दें। बेसिकली फाइनेंशियल प्लानिंग के टिप्स ही हैं ये, लेकिन इसमें कुछ सीख रहेगी आ, janmashtami के इस पर्व से और भगवान Shree Krishna के उपदेशों से। मुनाफे के आठ मंत्र, जो सबसे पहला मंत्र यही होता है, लक्ष्य निर्धारित निर्धारित करना, फिर छोटा निवेश बड़ा लक्ष्य, छोटे छोटे कदमों से अपने लक्ष्य की तरफ बढ़ना है। जैसे दही हांडी में आप देखते हैं छोटे छोटे कदमों से पिरामिड बना बना के आप दही हांडी फोड़ते हैं। लालच से बचना, निवेश में भी लालच बुरी बला है। भावनाओं पर नियंत्रण रखना, अत्याधिक जोखिम न लेना, पोर्टफोलियो को रिव्यू करना, जो आप काम करते हैं उसकी समीक्षा करना बेहद ही जरूरी है। अपने वित्तीय ज्ञान को बढ़ाना, निवेश करना तो ठीक बात है, लेकिन उसके बारे में अपने आप को और सजग रखना ये और भी ज्यादा जरूरी है। और निवेश का सारथी, मतलब डीआईवाई निवेश तो ठीक है, लेकिन आपको फाइनेंशियल या वित्तीय सलाहकार की भी मदद लेनी चाहिए अपनी इस फाइनेंशियल प्लानिंग की इस जर्नी में। एक एक करके इन आठ मंत्रों पर बात करते हैं पंकज जी से। पंकज जी, ये तो सबसे एक बहुत ही जरूरी थंब रूल रहता है किसी भी फाइनेंशियल प्लानिंग का ही। और जब हमसे भी दर्शक पूछते हैं सवाल, कहते हैं कि हमें आठ साल में आठ करोड़ रुपए चाहिए या बीस साल में पांच छह करोड़ रुपए चाहिए, तो हम सबसे पहले उनसे पूछते हैं आपने लक्ष्य क्या आपने रखा है, किस लक्ष्य के लिए आप निवेश को करना चाहते हैं। तो कई निवेशक आ, आ, सोचते हैं कि अरे हमने तो लक्ष्य तय किया ही नहीं। तो लक्ष्य निर्धारित करना फाइनेंशियल प्लानिंग की पहली सीढ़ी क्यों है?
बिल्कुल स्वाति, सही कहा आपने, क्योंकि अगर आपको ये पता हो कि आपको अचीव क्या करना है तो आप पहले तो प्लानिंग कर सकते हो कि उसके लिए आपको किस तरह से प्लानिंग करनी होगी। और दूसरी बात साथ में ये भी जरूरी है कि आप समय समय पर उसको चेक भी कर सकते हो। तो इसके लिए बहुत जरूरी होता है कि आपको ये बात पता हो कि लक्ष्य क्या है और कितने समय में पूरा करना है, किस तरह से आप उसे पूरा करेंगे और उससे आप भटके नहीं। देखिए, हम अगर बात कर रहे हैं krishna janmashtami की, तो यहाँ पर भी आ, एक सीख हमें मिलती है। कृष्ण भगवान ने भी कुरुक्षेत्र के युद्ध में आ, यही एक पांडवास को आ, सीख दी थी कि आप अपने लक्ष्य से भटके नहीं, आपका जो आ, युद्ध है वो अधर्म के अगेंस्ट में है और आप उस पर फोकस रखें, उसे भटके नहीं। तो ये जरूरी है कि अगर फाइनेंशियल प्लानिंग में आप ये निर्धारित कर लें कि आपका गोल क्या है तो आप उसे अचीव कर पाएंगे, वहां से आप फिर आपको ट्रैक पता होगा, आप उससे भटकेंगे नहीं।
बेहद जरूरी है। और फाइनेंशियल प्लानिंग में एक तरीका होता है अपने लक्ष्य को निर्धारित करने का, जिसको हम स्मार्ट फाइनेंशियल प्लानिंग कहते हैं। मतलब आपका लक्ष्य होना चाहिए स्पेसिफिक, मेजरेबल, एडजस्टेबल, रियलिस्टिक और टाइम बेस्ड। ये बहुत ही आसान तरीका है अपने लक्ष्य को निर्धारित करने का, जैसा कि अभी जिस सीख से प्रेरणा लेते हुए अभी पंकज जी ने भी बताया। अब लक्ष्य तो तय कर लिया, लेकिन अब इस निवेश की सीढ़ी को कैसे धीरे-धीरे इस सीढ़ी पर आगे बढ़ें, मतलब छोटे-छोटे निवेश से क्या बड़े लक्ष्य को हासिल किया जा सकता है?
बिल्कुल स्वाति, हम इसको भी इसी तरह समझेंगे जिस तरह से कृष्ण भगवान बचपन में नटखट थे और कहते हैं कि दही चुराया करते थे, मक्खन चुराया करते थे, तो उसमें होता यह था कि जो वहां पर महिलाएं थी वो मक्खन को छत पर रखती थी, ऊंचाई पर रखती थी। तो कृष्ण भगवान क्या करते थे, अपने दोस्तों को बुलाते थे और पिरामिड बनाकर एक दूसरे के ऊपर खड़े होकर और वहां तक पहुंच जाते थे अपने टारगेट तक। तो कहने का मतलब यह है कि इससे दो सीख मिलती है। एक तो ये है कि आपकी जो नीचे की लेयर है, शुरुआत है, फाउंडेशन है, वो बहुत मजबूत होनी चाहिए ताकि जो टॉप पर लेयर है उसको दिक्कत ना हो। जैसे हम कहते हैं कि शुरुआत में जब आप investment करते हैं, आप अधिक investment इक्विटी में कीजिए, ज्यादा रिटर्न अर्न कीजिए। जब रिटायरमेंट के आसपास होंगे या गोल के आसपास होंगे तब आपको ज्यादा दिक्कत ना हो, उस वक्त पर आप उसको डेट में स्विच कर सकते हैं जहां पर जोखिम कम रहेगा, क्योंकि आपकी फाउंडेशन मजबूत थी, आपने पहले से अच्छा पैसा इकट्ठा कर लिया। दूसरी सीख इससे यह भी है कि जिस तरह से पिरामिड बनता है तो एक के ऊपर एक लेयर बनती चली जाती है और इस तरह से आप अपने टारगेट तक पहुंच जाते हैं। उसी तरह से यदि आप एसआईपी के ज़रिए निवेश कर रहे हो तो क्या होता है कि आपने शुरुआत की, वहाँ से आपने एसआईपी के ऊपर मतलब investment पर investment करते गए और आपने बहुत बड़ी पूंजी जुटा ली, या आप टॉपअप करते जाते हैं और बड़ी धनराशि इकट्ठा कर लेते हैं तो जिस तरह से पिरामिड बनाकर आप टारगेट तक पहुँचते हैं, उसी तरह से आप म्यूचुअल फंड्स में या किसी भी investment में आप शेयर भी ले रहे हो और उसको बढ़ाते जाएँ, investment बढ़ाते जाएँ, तो अपना टारगेट हासिल कर लेते हैं। तो ये बहुत ही अच्छी सीख मिलती है हमें कि किस तरह से आप अपने लक्ष्य तक पहुँचने के लिए आप सीढ़ी बनाते हैं और वहाँ तक पहुँच जाते हैं।
बिल्कुल, और लोग तो हमसे पूछते हैं कि कितनी राशि की जरूरत पड़ेगी, मतलब कितने रकम से शुरुआत करनी चाहिए। आप पांच सौ रुपए से ही शुरुआत कर लीजिए, लेकिन अपने निवेश को समय दीजिए, क्योंकि अगर आप एक सिंपल मैथमेटिक्स करें, 500 की एसआईपी से आप 20 साल में 5 लाख रुपए कमा सकते हैं। अगर हम इसको 12% दर से अनुमानित रिटर्न माने तो 500 की रकम 5 लाख बन सकती है। अब आप खुद सोचिए, इसमें अगर आप हर साल 10% की वृद्धि करते हैं, अपने जैसा कि पंकज जी भी ने बताया कि टॉप अप करते रहते हैं, स्टेप अप करते रहते हैं अपने एसआईपी को, तो कितना आसान है अपने लक्ष्यों को पूरा करना। लेकिन समय पर एसआईपी करना, समय पर निवेश शुरू करना बेहद जरूरी है। तभी हम कहते हैं छोटा निवेश, छोटे निवेश से बड़ा लक्ष्य आसानी से हासिल किया जा सकता है। अब जब निवेश हम शुरू कर देते हैं पंकज जी, हमने लक्ष्य का निर्धारण कर लिया, उसके बाद हमने छोटे-छोटे कदमों से अपने निवेश के इस राह पर हमने चलने की शुरुआत भी की। इस पूरे राह में कई इमोशंस जो होते हैं, या तो इमोशन में सबसे पहले तो मैं लालच की बात करूंगी, क्योंकि हमें लगता है कि हम क्यों ना रातों रात लखपति करोड़पति बन जाए, कोई ऐसा रास्ता मिल जाए जिससे कि तुरंत हमें हमारे हाथ में पैसे आ जाए। तो लालच करना या लालच की नजर से निवेश करना, ये कितनी बड़ी गलती है कि, किसी निवेशक के लिए, और ये कि, किन किन तरीकों से एक लालच किसी निवेशक के आ, मन और दिल पर हावी हो जाता है?
देखिए, अक्सर कई बार जब हम देखते हैं कि दूसरा कोई व्यक्ति बहुत अच्छा कर रहा है, रिटर्न रिटर्न कमा रहा है निवेश पर या किसी तरह से भी पैसा इकट्ठा कर रहा है, तो मन में ये आता है कि मुझे भी ऐसा करना चाहिए। लेकिन हमेशा ध्यान दीजिए, आपका जो तरीका है वो सही होना चाहिए, प्रोसेस जो है वो सही होना चाहिए, तो आपको रिजल्ट अच्छा मिलेगा। आप ध्यान दीजिए, आपने लक्ष्य तय कर लिया, आपने निवेश करना भी उसके लिए शुरू कर दिया, अब आपका जो असेट एलोकेशन है वो बराबर रहे, आपका selection of schemes, selection of funds वो सही रहे, तो ये बहुत ही बहुत ही आसान हो जाएगा कि आप अपने गोल को हासिल कर पाएंगे। तो इसके लिए आप ना तो चिंता करें कि भविष्य में रिटर्न कितने मिलने वाले हैं, वो मिलेंगे अगर आपका प्रोसेस सही होगा। तो इसके लिए लालच ना करें, बल्कि अपने जो तरीका है, जो प्रोसेस है, उसको आप सही रखें।
क्या इस लालच के चक्कर में आ, कई जो लोग होते हैं वो कुछ ऐसे Investments भी कर बैठते हैं पंकज जी आ, जो कि अनरेगुलेटेड Investments होती हैं या फिर ऐसी जगह पर निवेश कर बैठते हैं जहाँ पर उनको ज्ञान ही नहीं होता है कि यहाँ पर कैसे निवेश किया जाता है। इसके कुछ उदाहरण कैसे हो सकते हैं? क्योंकि जैसे हम आजकल देखते हैं आ, लोग क्रिप्टो से पैसा कमाना चाहते हैं, शेयर बाजार में अगर पैसा कमाना चाहते हैं, ऐसे स्टॉक्स में पैसे डाल देते हैं जहाँ पर उन्हें लगता है कि रातों रात वो अरबपति बन जाएँगे या करोड़पति बन जाएँगे। तो ऐसे निवेश से दूर रहना चाहिए।
स्वाति, आपने सही कहा, यहाँ पे दो चीजें हैं। एक तो है अनरेगुलेटेड, मतलब ऐसी चीज जिसके ऊपर सरकार की कोई आ, मतलब कंट्रोल नहीं है, उस तरह का आप निवेश कर रहे हैं तो वहाँ पर जोखिम बहुत ज्यादा है। और दूसरी बात यह होती है कि आ, कुछ पॉन्जी स्कीम जिसको हम बोलते हैं, जो कि स्कीम ही इस तरह की बनाई जाती है कि जहाँ पर आपको ठगने के लिए वो स्कीम चलाई जाती है। कहीं ना कहीं कुछ दिन तक आपको रिटर्न भी मिलता है, लेकिन बाद में आपका पैसा डूब जाता है। और जैसे क्रिप्टो की भी आपने बात की, तो यहाँ पर भी क्या होता है, लोगों को लालच बहुत आता है, क्योंकि जब देखते हैं कुछ लोगों ने इन्वेस्ट किया और उनको रिटर्न भी मिल गए। लेकिन जैसा मैं पहले भी कह रहा था, अगर प्रोसेस सही नहीं होगा, वो चीज सही नहीं होगी, investment सही नहीं होगा, तो कहीं ना कहीं आपको यहाँ पर धोखा होने के चांसेस हैं। तो हम क्रिप्टो की बात करें, हमेशा कहते आए हैं कि क्रिप्टो जो है वो एक तरह से उसकी कोई इंट्रिंसिक वैल्यू नहीं है और वो सही investment का प्रोडक्ट नहीं है, लेकिन कुछ लोगों ने पैसे कमाए और कुछ ने बहुत गवाए भी। इसी तरह से बहुत सारी स्कीम्स पहले भी आई हैं जहाँ पर लोगों को लालच दिया जाता है कि आपको यहाँ पर रिटर्न बहुत अच्छे मिलेंगे और कुछ समय तक रिटर्न्स मिलते भी हैं, लेकिन क्योंकि वो अनरियलिस्टिक रिटर्न्स होते हैं तो एक ना एक दिन वो स्कीम बंद हो जाती है, कंपनी भाग जाती है। तो आप ये ध्यान रखें कि जो चीजें अनरेगुलेटेड हैं, जहाँ सरकार का नियंत्रण नहीं है, या फिर ऐसी स्कीम जहाँ पर आपको बहुत ज्यादा लालच दिया जा रहा है, तो समझिए कि वो फंसाने का एक तरीका है। इस तरह की स्कीम से हमेशा दूर रहें। रेगुलेटेड प्रोडक्ट में आप इन्वेस्ट करें और वहाँ पर भी जोखिम कम या ज्यादा होता है। मैं मान लीजिए शेयर मार्केट की बात करूँ जो पूरी तरह से रेगुलेटेड है, लेकिन अगर आपको जानकारी नहीं है तो आपको सोच समझकर थोड़ा-थोड़ा निवेश करें या फिर किसी जानकार की मदद से करें। तो यह भी जरूरी है कि रेगुलेटेड प्रोडक्ट होने के बाद भी आपको जानकारी भी होनी चाहिए, यदि वरना किसी आपको प्रोफेशनल की मदद लेनी चाहिए।
बिल्कुल, और इससे जुड़ा हुआ, इससे जुड़े हुए और भी इमोशंस हैं पंकज जी। हम सिर्फ लालच की बात नहीं कर रहे हैं, हम कई ऐसे बायसेस जिसको हम कहते हैं, और फाइनेंशियल टर्म्स में तो ये बायसेस बहुत ज्यादा समझाए भी जाते हैं। तो कुछ ऐसे पूर्वाग्रह होते हैं जो कि हमारे निवेश के फैसलों पर हावी पड़ जाते हैं, मसलन recency bias, loss aversion, familiarity bias, mental accounting, framing bias, confirmation bias. सुनने में टेक्निकल जरूर लग रहा है, पर अगर इसको थोड़ा सा आसान शब्दों में इन बायसेस को हम समझाएँ, किसी के फाइनेंशियल फैसलों पर कैसे हावी पड़ता है, तो वो कैसे होंगे पंकज जी?
बिल्कुल। स्वाति, बिल्कुल आपने जो टर्म्स बताए ये शायद नहीं समझ में आए, बट कॉमन चीज है कि हर व्यक्ति को, जैसे मान लीजिए कह दें कि अपनी चीज सबको प्यारी लगती है। अब अगर मैंने कहीं investment किया हुआ, मैं घर की बात करता हूँ, शेयर की बात या म्यूचुअल फंड की बात बाद में करेंगे। हम अगर घर की बात करें और वो घर किसी को बेचना हो तो उसको लगता है नहीं इस घर की कीमत तो इतनी होनी चाहिए, मतलब ज्यादा होनी चाहिए। लेकिन खरीदने की बात हो तो लगता है कि सस्ते में मिल जाना चाहिए, तो मेरी चीज है तो ये अच्छी है, इसका तो प्राइस मिलेगा। अभी ऐसा ही होता है जब आप कभी शेयर भी बाय करते हो या म्यूचुअल फंड बाय करते हो, तो वहां पर जब आपने बाय किया, मान लीजिए महंगे में बाय कर लिया, तो आपको लगता है नहीं अब मेरा प्राइस जब आएगा ना तभी मैं यहां से निकलूंगा। तो ये क्या हो गया, मतलब कि अब आप वहां पर ये सोच के बैठे हो कि नहीं, एंकरिंग बायस है कि प्राइस मैंने देख लिया है, इस प्राइस पे गया है, अब तो इस प्राइस के पास जाएगा। लेकिन कई बार ऐसा नहीं होता है, उसे हम एंकरिंग बायस कहते हैं। तो इस तरह से बहुत सारे जो मेंटल बायसेस हैं, हर्ड मेंटेलिटी है कि आपने, आप सोच के गए कि ये चीज मुझे बाय करनी है, इस प्राइस पे ये सही रहेगी या ये कंपनी है ये अच्छी नहीं है, लेकिन दस लोगों को कहते हुए सुन लिया आपने कि नहीं नहीं ये तो कंपनी बहुत अच्छी है, इसका बिजनेस इतना अच्छा है, और फिर लगने लगता है कि नहीं क्या मैं ही सही हो सकता हूं, ये दस लोग कैसे गलत हो सकते हैं, और आप अपना जो निर्णय है वो बदल देते हैं। तो इस तरह से बहुत सारे बायसेस होते हैं जो इमोशनल बायस होते हैं और आपको कई बार ये निवेश में बहुत ही जोखिम पैदा कर देते हैं। लेकिन स्वाति, इस बात को मैं आज Janmashtami के मौके पर अगर कृष्ण भगवान से रिलेट करके बताऊं तो कुरुक्षेत्र के युद्ध में भी ये बात थी कि जब अर्जुन ने ऐसा कहा कि मैं युद्ध किसके अगेंस्ट में कर रहा हूं, अपने ही भाई, अपने ही गुरु, अपने ही दोस्तों को के अगेंस्ट में मैं वॉर कर रहा हूं, तो कृष्ण भगवान ने एक ही बात कही थी कि आप अधर्म के अगेंस्ट में लड़ाई लड़ रहे हो, यहाँ पर आपको इमोशनल नहीं होना चाहिए। तो वही बात निवेश में भी आती है कि आपको किसी भी तरह से यहाँ पे इमोशनल नहीं होना चाहिए। यदि आपको ऐसा लगता है कि कोई आपने गलती कर भी दी है तो उसको आपको सुधार लेना चाहिए जितनी जल्दी हो सके, अदरवाइज आपने लॉस को बढ़ाते जाएंगे। अभी आपने लॉस एवर्जन की बात की थी, कई बार ऐसा होता है कि आपने कहीं स्कीम में investment किया और आपको वहां पर नुकसान हो गया, फिर निवेशक क्या होता है वहां पर टिके रहते हैं कि नहीं मेरा वाला प्राइस आएगा तभी मैं निकलूंगा, लेकिन लॉस नहीं बुक करना है। तो लॉस एवर्जन में कई बार लोग लॉस बुक नहीं करते हैं, मानते हुए भी कि ये गलती हो चुकी है। तो वैसे तो खैर लंबे समय तक निवेशक निवेश करना ही चाहिए, निवेशित रहना चाहिए, लेकिन यदि ये बात का एहसास हो जाए कि यहां पर बिल्कुल गलत डिसीजन हो गया है तो वहां पर आपको वहां से निकल जाना चाहिए।
पंकज जी, आपने बाजार में पैसा लगाया मतलब आपने जोखिम लिया है, जोखिम तो है ही, पर अत्यधिक जोखिम लेना क्यों सही नहीं है किसी निवेश के लिए? और कई बार निवेशक किन किन तरीकों से अननेसेसरी रिस्क ले लेते हैं अपने पोर्टफोलियो में?
बिल्कुल स्वाति, सही कहा आपने। देखिए, जोखिम लेना तो आ, मतलब कैलकुलेटेड रिस्क जिसको हम बोलते हैं कि आपको पता है कि यहाँ पर किस तरह का, जैसे हम मार्केट की बात करें शेयर मार्केट की, तो उतार चढ़ाव रहता है, लेकिन पता है कि लंबे समय में अगर मुझे मालूम मेरा गोल डिफाइंड है और समय पता है कि कितना समय है उसके लिए, और मुझे मालूम है कि कितने समय में शेयर मार्केट कितना भी उतार चढ़ाव रहे वहां पर, लेकिन मुझे वहां पर अच्छा फायदा मिलेगा, तो इसको हम कहते हैं कैलकुलेटेड रिस्क है। मुझे मालूम है हिस्टोरिकली इतने साल में हमेशा शेयर मार्केट अपने उस स्तर से जहां से शुरू हुआ था उससे ऊपर रहता है। लेकिन जहां तक है कि अत्यधिक जोखिम लेना, कई बार निवेशक ऐसा कहते हैं कि अब तो क्योंकि समय बदल गया है और अब टेस्ट मैच का टेस्ट मैच का जमाना नहीं है, अब तो बस वनडे में ही सब कुछ मतलब मैच को खत्म करना है। तो इसी तरह से निवेश में ऐसा कई बार होता है कि जल्दीबाजी बहुत होती है और निवेशक ऐसा सोचते हैं कि ऐसा निवेश किया तो जल्दी बढ़ जाएगा। तो हमेशा ध्यान दीजिए कि ज्यादा जोखिम लेने से आपका गोल अचीव नहीं हो जाएगा। हो सकता है कि आपकी जो कैपिटल है वो भी आप लूज कर दें। तो इसके लिए उतना जोखिम लेना जितना आप सह सकते हैं और आपके समय के अनुसार, आपके investment का जो ऑब्जेक्टिव है उसके अनुसार जितना जोखिम लेना सही रहे उतना ही जोखिम आपको लेना चाहिए।
बिल्कुल पंकज जी, और अपने फैसलों की समीक्षा कब कब करनी चाहिए? जो पोर्टफोलियो बनाया है इसको रिव्यू कब करना सही रहता है?
बिल्कुल स्वाति, देखिए ये तो बहुत जरूरी है कि पोर्टफोलियो का रिव्यू और रीबैलेंसिंग समय समय पर जरूर होनी चाहिए, क्योंकि आपने जब निवेश किया तो उस वक्त पर आ, कुछ हो सकता है कि स्थिति कुछ और थी और समय के अनुसार, आपकी एज के अनुसार या परिस्थितियों के अनुसार चीजें चेंज हो सकती हैं। और इसको भी अगर मैं Janmashtami से जोड़कर, कृष्ण भगवान से जोड़कर कहूं तो कृष्ण भगवान ने ये कहा है कि शरीर जो है वो नश्वर है, लेकिन जो आत्मा है वो अमर है। आत्मा जिस तरह से हम कपड़े चेंज करते हैं उसी तरह से आत्मा भी शरीर चेंज करती है। बस वही है कि अगर मान लीजिए आपने इक्विटी में निवेश किया और जिस स्कीम में निवेश किया था अब वो स्कीम आपको लग रही है कि अच्छी नहीं है या आपके ऑब्जेक्टिव को मीट नहीं कर रही है, तो आप क्या कर रहे हैं, आप किसी दूसरे इक्विटी स्कीम में स्विच कर रहे हैं। है तो असर वैसा ही ना, लेकिन सिर्फ आपने क्या किया कि आपने सिर्फ वो स्कीम चेंज कर दी। वो शेयर के मामले में हो सकता है, प्रॉपर्टी के मामले में हो सकता है, कोई प्रॉपर्टी आपने बाय की, आपको लगा ये बहुत अच्छी ग्रो होगी, लेकिन आपको लगा बाद में ये जगह जो थी ठीक नहीं थी और आप दूसरा घर ले रहे हैं, तो आपने क्या किया, सिर्फ आपने आ, स्कीम चेंज की, घर चेंज किया, लेकिन वो जो असेट है वो सेम है। तो इसे ध्यान रहे कि समय समय पर आपको अपने पोर्टफोलियो की समीक्षा करनी चाहिए और यदि जरूरत पड़ी तो उसमें बदलाव भी करने चाहिए और रीबैलेंसिंग भी बहुत जरूरी है, क्योंकि आपके जो जोखिम लेने की क्षमता है वो समय के अनुसार कम और ज्यादा होती है।
उस हिसाब से भी आपको पोर्टफोलियो में बदलाव करने चाहिए। लेकिन ध्यान रहे, इसका मतलब ये नहीं है कि डेली डेली आप अपनी एनर्जी को देखें या शेयर के प्राइस को देखें, आप ऐसा ना करें। एक समय आप डिसाइड करें तो साल में एक बार या साल में दो बार आप पोर्टफोलियो को रिव्यू कर सकते हैं।
जी पंकज जी, एक और बात बताइए। कई बार हम जब निवेश का फैसला लेते हैं आधे अधूरी जानकारी के साथ, या किसी फंड में निवेश करना है उसके बारे में ज्यादा जानकारी नहीं है, किसी एसेट क्लास के बारे में सही जानकारी नहीं लेते हैं, पूछते जरूर हैं, कई लोग अपने दोस्तों से पूछते हैं, कई लोग फाइनेंशियल सलाहकार से पूछते हैं, लेकिन खुद का भी फाइनेंशियल ज्ञान समय दर समय बढ़ाना ये भी तो उतना जरूरी है जिससे कि आप कभी किसी धोखे में ना फंसे या कोई गलती ना कर बैठे। अगर आप खुद से सशक्त रहेंगे, अगर आप खुद से जागरूक रहेंगे तो शायद गलतियों की संभावनाएं कम रहेंगी।
बिल्कुल सही बात है, आपको जानकारी होनी चाहिए। अब या तो जानकारी खुद के पास बहुत अच्छी हो या फिर आपके पास में कोई प्रोफेशनल आपका एडवाइजर हो। लेकिन जैसा आपने कहा कि जानकारी नहीं होती है और फिर निवेश कर देते हैं, तो ऐसे में वो चीज अच्छी होती है, ऐसा नहीं कि स्कीम अच्छी नहीं है, स्कीम अच्छी है, लेकिन आपको हो सकता है कि एंट्री और एग्जिट के बारे में पता नहीं है और आप उसमें इन्वेस्ट तो आपने कर दिया, लेकिन वहाँ से बाहर कैसे निकलना है, कब निकलना है। कई बार लॉक इन होता है स्कीम में, स्कीम अच्छी है, आपने रिटर्न देखे, आपने स्कीम को समझा, लेकिन ये नहीं समझ पाए कि वहाँ पर लॉक इन भी है। तो जब जरूरत थी पैसे की, आप वहाँ से निकाल ही नहीं पाए और आपको फिर हो सकता है कि ज्यादा इंटरेस्ट पर लोन लेना पड़े। तो स्कीम अच्छी है लेकिन आप फंस गए हैं। दूसरी बात यह हो सकती है कि वो स्कीम अच्छी है पर लंबे समय के लिए अच्छी है, आपका लक्ष्य शॉर्ट टर्म का है और आप वो निर्णय सही से नहीं ले पाए। तो इसके लिए जरूरी है कि आपको प्रोडक्ट के बारे में जानकारी होनी चाहिए पूरी तरह से, मतलब उस असेट के बारे में, स्कीम के बारे में पूरी जानकारी हो और अपने आप को आप समय के साथ अपडेट करते रहें। कई बार ऐसा भी होता है किसी कंपनी का आपने शेयर लिया, उस वक्त वो कंपनी बहुत अच्छी थी, बाद में वहाँ पे वो कंपनी थोड़ा लॉस में जा रही है, या आपने बॉन्ड लिया, डिबेंचर लिया, म्यूचुअल फंड लिया, कहीं पर भी ये बात लागू होती है कि समय के साथ वो उतना अच्छा नहीं रहा, लेकिन आपको क्योंकि अपने अपना अपने आप को अपडेट किया नहीं, आप एग्जिट कर नहीं पाए और आपका लॉस हो गया। तो इसलिए बहुत जरूरी है कि आपको अपने आप को अपडेट करना और पूरी जानकारी के साथ निवेश करना, ये बहुत जरूरी है, तभी आप अपने लक्ष्य को हासिल कर पाएँगे।
बिल्कुल, और महाभारत के युद्ध में अर्जुन के सारथी श्री कृष्ण खुद थे, इसलिए निवेश का सारथी होना भी जरूरी है। मतलब एक फाइनेंशियल सलाहकार की जरूरत आपने यहाँ पर बताई। किन मायनों में एक फाइनेंशियल सलाहकार एक निवेशक की मदद करता है?
स्वाति देखिए, अक्सर ऐसा कहा जाता है कि जो आपका फाइनेंशियल एडवाइजर है, जो सारथी है, वो आपको अच्छे investment के जो एवेन्यूज हैं वो बताएगा, स्कीम बताएगा। बट मैं कहता हूं कि उसके आगे आपके जो इमोशनल बायसेस होते हैं ना, उसको कंट्रोल करने में आपका जो एडवाइजर होता है वो बहुत मददगार साबित हो सकता है। कई बार ऐसा होता है जब खुद आप निवेश कर रहे होते हैं तो आप निर्णय इमोशन में आकर ले लेते हैं। आपको मान लीजिए मार्केट में गिरावट आई और आपको डर लगा और आप निकल गए क्योंकि आप खुद कर रहे थे, लेकिन आपका एडवाइजर है, आपने उसको फोन किया, उससे बात की कि ऐसा ऐसा है, मुझे ऐसा लग रहा है निकलना चाहिए, और उसने आपको कुछ चीजें बताई कि किस आधार पर ये मार्केट में गिरावट है, क्यों ये आगे ऊपर जा सकता है, या पास्ट की हिस्टोरिकली हिस्ट्री जो रही है उसके आधार पर आपको थोड़ा सा समझाया और चांसेस हैं कि आप अपना निर्णय बदल दो। तो एक बात तो यह है कि आपको जानकारी नहीं है निवेश के जो माध्यम है उनके बारे में, जो प्रोडक्ट्स हैं उनके बारे में, उसके लिए आपको सारथी की जरूरत होती है। और दूसरी बात कि आप जो अपना निर्णय है उसको सही ले सकें, आप इमोशनल जो बायसेस होते हैं उसमें ना फंसें, तो इसके लिए भी आपको एक अच्छे सारथी की जरूरत होती है। और यही हमने देखा कि कुरुक्षेत्र के युद्ध में जिस तरह से कृष्ण सारथी बने अर्जुन के और अर्जुन जीत पाए, वही जरूरी होता है कि आप अपने लक्ष्य को हासिल कर सकें, उसके लिए आपका एक सारथी रहे तो आपको इसमें मदद जरूर मिलेगी।
और शो के अंत में बहुत संक्षिप्त में पंकज जी, आपके पसंदीदा फंड्स भी हम चाहेंगे दर्शकों को आप बताएं।
एक लार्ज कैप फंड मैं सलाह दूंगा कि आपके पोर्टफोलियो में होना चाहिए और Aditya Birla Sun Life front line equity fund आप कंसिडर कर सकते हैं। और एक बैलेंस एडवांटेज फंड, क्योंकि हम बात कर रहे हैं यहाँ पर बैलेंस की भी, तो रिस्क और रिटर्न दोनों को ध्यान में रखते हुए ICICI Prudential balance advantage fund और पराग पारिख फ्लेक्सी कैप फंड आप कंसिडर करें, साथ ही Motilal Oswal mid cap thirty fund और एक small cap fund Nippon India small cap fund आप अपने पोर्टफोलियो में शामिल कर सकते हैं।
बहुत धन्यवाद करेंगे पंकज जी, आप हमारे साथ Money Guru में आज शामिल हुए। आज की इस खास पेशकश में बस इतना ही। रुकते हैं एक ब्रेक के लिए, खबरों का सिलसिला जारी रहेगा, देखते रहिए Zee Business.